नमस्कार दोस्तों, इस वर्ष की मुख्यमंत्री उदीयमान खिलाड़ी उन्नयन योजना 2023 की जनपद नैनीताल की तिथियाँ आज घोषित हो गई हैं, जो इस प्रकार हैं। सबसे पहले न्याय पंचायत व नगर पंचायत स्तर के बैटरी टेस्ट की जो तिथियाँ निर्धारित हुई हैं, वो 24 से 31 जुलाई 2023 के मध्य हो जानी है। खंड या ब्लॉक स्तर के बैटरी टेस्ट की जो तिथियाँ होंगी, वो 1 अगस्त से 6 अगस्त 2023 के मध्य होंगी। नगर पालिका, नगर निगम स्तर के बैटरी टेस्ट की तिथियाँ 7 अगस्त से 14 अगस्त 2023 तक होंगी। जनपद नैनीताल स्तर की बैटरी टेस्ट की प्रतियोगिताओं में प्रतिभाग करेंगे तो ये तिथियाँ जो होंगी हमारी 17 अगस्त से 21 अगस्त 2023 होंगी। अब वेन्यू के बारे में आपको मैं बता दूँ, बैटरी टेस्ट के लिए प्रतियोगिता स्थल होगा वो स्पोर्ट्स स्टेडियम हल्द्वानी होगा। उसके अतिरिक्त विकासखंड स्तर पर नैनीताल के आठ ब्लॉक में ब्लॉक खेल समन्वयक विकासखंड स्तरीय अधिकारी से वार्ता कर स्थान सुनिश्चित करेंगे और नगरपालिका, नगर निगम जिस क्षेत्र की नगरपालिका है उस क्षेत्र के स्पोर्ट्स स्टेडियम में अपनी प्रतियोगिता संपादित कराएँगे। और न्याय पंचायत और नगर पंचायत स्तर की जो बैटरी टेस्ट होंगी वो प्रत्येक न्याय पंचायत के पास जो सुलभ स्थान होगा, कॉलेज का ग्राउंड होगा, उसमें ये प्रतियोगिताएँ संपादित होंगी। कॉलेज ग्राउंड हो या स्टेडियम हो, वहाँ ये प्रतियोगिताएँ संपादित होंगी। अब इसमें प्रतियोगिताएँ कौन-कौन सी संपादित होनी है उसके बारे में आपको पुनः बताते हैं। इस प्रतियोगिता का पहला जो बैटरी टेस्ट होगा वो मेडिसिन बॉल थ्रो होगा, जैसा कि वीडियो में आपको दिखाया जा रहा है। ये चिन्ह से लगी हुई हमारी मेडिसिन बॉल होगी जो दोनों हाथों से होगी और ऐसे ये चिन्ह के साथ ही ऊपर को थ्रो करना है। ये देखिए, इस तरह थ्रो करना है। एक प्रतियोगिता इसमें 600 मीटर दौड़ की होगी। उनके आयु वर्ग में जो उनका समय 600 मीटर का निकलेगा उस हिसाब से उसके अंक अंकना की जाएगी। टेस्ट स्टैंडिंग ब्रॉड जंप का होगा। एक स्थान से प्रतिभागी को दोनों पांव को जोड़कर हाथों से वीविंग करते हुए आगे की तरफ को जंप करना है और जहां पर उसकी लैंडिंग होगी ये वहां से जहां तक लैंडिंग की है उस दूरी को नापा जाएगा और उसी के आधार पर उसको मार्किंग दी जाएगी। चौथी battery test forward reach bend, इसमें लकड़ी के गुटके या सीढ़ी पर जो है प्रतिभागी को खड़ा कर दिया जाएगा और आगे की तरफ को बॉडी को बेंड करते हुए जिस स्थान पर उसने पाँव टिकाए हैं, उसके आगे की तरफ़ को, नीचे की तरफ़ को, पाँव से नीचे की तरफ़ को जितना नीचे को वो जाएँगे तो पाँव से लेकर नीचे की तरफ़ को उस का मेज़रमेंट किया जाएगा, उसी के आधार पर उसके अंकना की जाएगी। तीस मीटर फ्लाई रन में हमें लगभग प्रत्येक खिलाड़ी को पचास मीटर तक की दूरी तय करवानी है और उसके लिए शुरू के जो बीस मीटर होंगे, वहाँ पर वो अपनी दौड़ शुरू करेगा और 20 मीटर से 50 मीटर तक की दूरी को जो है उस, उसको स्टॉप वॉच या किसी भी माध्यम से उसकी दूरी की टाइमिंग को देखा जाएगा, जिसमें वो 30 मीटर जो बहुत स्पीड से दौड़ेगा और अपनी फिनिशिंग करेगा। हम उसकी टाइमिंग को नोट करेंगे और उस टाइमिंग के आधार पर ही अंक अंकना की जाएगी। छठा बैटरी टेस्ट जो होगा वो six into ten shuttle running का होगा, जिसमें दस मीटर की दूरी पर दो रेखाएँ खींच ली जाएँगी और एक स्थान से दौड़ शुरू की जाएगी और दूसरे स्थान पर 10 मीटर की दूरी को वो हाथ से टच करेगा, फिर वापस जहाँ से दौड़ा था उस स्थान को टच करेगा और फिर वापस दूसरे स्थान पर। ऐसे लौटा फेरी के छह चक्कर वो लगाएगा तो उसमें जो उसकी टाइमिंग आएगी उसी हिसाब से उसके अंकों की गणना की जाएगी। ये प्रतियोगिता विगत वर्ष से प्रारंभ हुई है तो जो विगत वर्ष के प्रतिभागी हैं जिनको स्कॉलरशिप मिल रही है, वो इसमें अब अगले वर्ष के आयु वर्ग में प्रतिभाग करेंगे और एक ही वर्ष की ये स्कॉलरशिप है। तो इस वर्ष जो भी खिलाड़ी चयनित होंगे, चाहे वो दोबारा चाहे चयन हुए हों या नए खिलाड़ी चयन हुए हों, उनको एक साल तक माननीय मुख्यमंत्री द्वारा पंद्रह सौ रुपया प्रति माह की दर से छात्रवृत्ति योजना के तहत छात्रवृत्ति मिलेगी और आप लोग खूब तैयारी कर कर आएँ और इस योजना का लाभ लें। और इस बैटरी टेस्ट में प्रत्येक विद्यालय से दो बालक और दो बालिका प्रत्येक आयु वर्ग में ही प्रतिभाग करने के लिए पात्र होंगे। इसलिए विद्यालय के जो व्यायाम शिक्षक हैं या प्रधानाचार्य हैं तो अपने वहाँ से बच्चों का चयन करके आठ से चौदह साल तक के बच्चों के जो छः ग्रुप हैं, प्रत्येक आयु वर्ग में दो बालक और दो बालिका ही विद्यालय से लेकर आएँ और उसकी सूची पहले ही अपने आयोजक को उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें ताकि समय का सदुपयोग किया जा सके।
स्पोर्ट्स हॉस्टल या स्पोर्ट्स कॉलेज के हैं, वो इसके पात्र नहीं होंगे। इस चीज़ का ध्यान रहे। और सभी नन्हे मुन्ने खिलाड़ियों से मेरा अनुरोध है कि अपनी तैयारी करके आएँ और बहुत अच्छा प्रदर्शन करें और भविष्य में भी बहुत अच्छे खिलाड़ी आप बनेंगे, ऐसी मेरी शुभकामनाएँ हैं।